मित्रों नमस्कार, मैं हूं rajendra Singh और आप देख रहे हैं View Point with rajendra। कला श्रृंखला का यह तिरालीसवां अंक प्रस्तुत है और आज हम जानेंगे आधुनिक भारतीय चित्रकला की बंगाल शैली के अंतर्गत नन्दलाल बसु के बारे में। मित्रों, अगर आप चैनल पर नए हैं और कला विषय से tgt pgt की परीक्षा देने वाले हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब व बेल आइकन की बटन को ज़रूर दबा दें, जिससे आने वाली हर नई वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। साथ ही पूरा वीडियो देखने के बाद अपने विचारों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो फिर आइए जानते हैं नव बंगाल शैली के लिए जाने जाने वाले नन्दलाल बसु के बारे में। कलकत्ता स्कूल ऑफ आर्ट्स के प्रिंसिपल ईवी हैवेल तथा वाइस प्रिंसिपल अवनींद्र नाथ टैगोर के सामने एक 30 वर्षीय युवक आर्ट स्कूल में प्रवेश के लिए सिफारसी प्रमाण पत्र के साथ अपनी बनाई पेंटिंग महाश्वेता को लेकर उपस्थित हुआ। हैवेल ने उसकी पेंटिंग देखते ही उसमें भावी चित्रकार के गुण देखे और आर्ट स्कूल में प्रवेश दे दिया। नाम था नन्दलाल बसु। 3 दिसंबर 1882 ईस्वी में बिहार के खड़गपुर जिला मुंगेर में नन्दलाल बसु का जन्म हुआ। उनके पिता पूर्णचंद्र बोस आर्किटेक्ट तथा दरभंगा के महाराजा की रियासत के मैनेजर थे। नन्दलाल बोस का पढ़ाई में मन कभी नहीं लगा। उनकी रुचि आरंभ से ही चित्रकला की ओर थी। कलकत्ता स्कूल आर्ट से चित्रकला की विधिवत शिक्षा लेने के बाद Calcutta government college of arts में 1905 से 1910 तक अवनींद्र नाथ टैगोर से कला की शिक्षा ली। उनकी प्रतिभा और मौलिक शैली को देखते हुए गुरु रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा स्थापित विचित्रा नामक कला शिल्प केंद्र और ओरिएंटल स्कूल ऑफ आर्ट्स का इन्हें प्रिंसिपल नियुक्त किया गया। 1922 ईस्वी में गुरु रविंद्रनाथ टैगोर ने इन्हें विश्व भारती कला भवन का अध्यक्ष बनाकर शांति निकेतन लेकर आए और यहाँ कला भवन के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। कला भवन में रहकर नन्दलाल बसु आसपास के गांवों में जाकर संथाल स्त्री पुरुष एवं कन्याओं के चित्र बनाए। नन्दलाल बसु ने टेम्परा, वॉश, जल रंग, पेंसिल, स्याही, रंगीन pen, linocut, drawing point, mount board पर टेम्परा आदि विभिन्न पद्धतियों से लगभग दस हजार से अधिक चित्रों का निर्माण किया।
नन्दलाल बसु अवनींद्र नाथ के प्रमुख शिष्यों में से एक थे। ये मास्टर मोसाई के नाम से प्रसिद्ध थे। स्टेला क्रैमरिस ने मास्टर मोसाई के चित्रों की चर्चा करते हुए कहा है कि उनके रेखा चित्र, ऑटोग्राफ चित्र और कार्ड चित्र आधुनिक भारतीय चित्रकला के बहुमूल्य रत्न हैं। बंगाल शैली, जो कि वॉश शैली पर आधारित थी, को टेम्परा शैली में आचार्य नंदलाल बोस ने चित्रण किया, इसलिए इसे नव बंगाल शैली भी कहा गया। नन्दलाल बसु ने अजंता और बाघ गुफाओं की भित्ति चित्रों को देखकर उनकी प्रतिलिपियां तैयार की। इस प्रकार के भित्ति चित्रों को उन्होंने कला भवन शांति निकेतन तथा बड़ौदा के कीर्ति मंदिर में बनाए, जिस पर अजंता का प्रभाव साफ दिखाई देता है। नन्दलाल बसु गांधी जी से अत्यधिक प्रभावित थे। वे बापू की तरह स्वयं भी चरखा काटते थे। उन्होंने असहयोग आंदोलन और उसके बाद 1930 ईस्वी में नमक आंदोलन में भाग लिया। उन्होंने गांधी जी का लिनोकट तकनीक से डांडी कूच नामक चित्र बनाया। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के आग्रह पर चित्र साधना घर के लिए मत करो के आह्वान पर वसु ने अनेक चित्रों का निर्माण किया। नन्दलाल बसु ने लखनऊ के कांग्रेस अधिवेशन में छात्रों के साथ मिलकर भारत कला प्रदर्शनी आयोजित की। 1937-38 में फैजपुर और हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन के मंच व गेट की सज्जा में योगदान दिया। इस कलात्मक सज्जा में उन्होंने भारतीय ग्राम जीवन का अवलोकन चित्रों के माध्यम से किया था। इस विशेष पोस्टर श्रृंखला में स्त्री की आध्यात्मिक शक्तियां भी चित्रित हुईं। एक अन्य शीर्षक जमीन जोतने वाला, जो टेम्परा माध्यम से चित्रित किया गया था, यह चित्र National Gallery of Modern Art New Delhi में संरक्षित है। तत्कालीन भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के आमंत्रण पर भारतीय संविधान की मूल प्रति को अपनी चित्रकारी से सजाया। संविधान के कुल 22 भागों के लिए 22 चित्र बनाए। नन्दलाल बसु ने राष्ट्रीय पुरस्कारों जैसे भारत रत्न और पद्मश्री के प्रतीक चिन्हों को भी डिजाइन किया। बसु ने कला संबंधी पुस्तकें भी लिखी, जैसे शिल्पकथा, रूपावली व शिल्पाचार्य उनकी प्रमुख रचनाएं हैं। नन्दलाल बसु ने कई काव्य संग्रह जैसे चयनिका, गीत वितान आदि को चित्रित किया।
बसु ने डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी और सिस्टर निवेदिता का संयुक्त लेखन में myths and legends of the Hindus and Buddhist के लिए भी चित्र बनाए। नन्दलाल बसु के प्रमुख चित्रों में सती का देह त्याग, कर्ण का सूर्य पूजन, संथाली कन्या, काली नृत्य, महिषासुर मर्दनी, बसंत, पतझड़, डांडी मार्च, उमा शिव, सबरी, उषा किरण, लक्ष्मी, अहिल्या आदि हैं। नन्दलाल बसु को काशी विश्वविद्यालय, शांति निकेतन, कलकत्ता विश्वविद्यालय आदि अनेक संस्थानों ने डीलिट की उपाधि से सम्मानित भी किया। उनकी उपलब्धि को देखते हुए उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में भारत सरकार ने नन्दलाल बसु को पद्म विभूषण से सम्मानित किया। साधारण चप्पल, आंखों में ऐनक, कुर्ता पैजामा, जवाहर बंडी और चादर को तह लगाकर दोनों कंधों पर ओढ़ लेने वाले आचार्य नन्दलाल बसु की 16 अप्रैल उन्नीस को कलकत्ता में मृत्यु हो गई। नन्दलाल बसु की चित्रकारी में एक मनमोहक जादू था जो सभी कला प्रेमियों को अपनी ओर आकर्षित कर लेता था। उनकी चित्रकारी को एशिया के साथ साथ पश्चिम में भी काफ़ी सम्मान मिला। अपनी अथक कला साधना और निष्ठापूर्ण परिश्रम से परंपरागत भारतीय कला को नया मोड़ देने वाले नन्दलाल बसु सफल चित्रकार ही नहीं थे, बल्कि कलाकारों की अनेक पीढ़ियों के लिए प्रेरणा स्रोत थे। अब आइए जानते हैं पिछले वर्षों की परीक्षा में आए tgt/pgt के नन्दलाल बसु से संबंधित प्रश्नों को। भारतीय संविधान का मूल ग्रंथ किसने सुसज्जित किया था? तो ए है अवनींद्र नाथ टैगोर, बी असित कुमार हल्दर, सी क्षितींद्र नाथ मजूमदार और डी नन्दलाल बोस। तो इसका सही उत्तर नन्दलाल बोस। इन्होंने भारतीय संविधान के 22 भागों को 22 चित्रों से सजाया। अगला प्रश्न है, नन्दलाल बोस किसके शिष्य थे? ए रविंद्रनाथ टैगोर के, बी अवनींद्र नाथ टैगोर के, सी गगेंद्र नाथ टैगोर के, डी विनोद बिहारी मुखर्जी। तो इसका सही उत्तर अवनींद्र नाथ टैगोर। हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन की सज्जा किस कलाकार ने की थी? A Nandlal Bose, B J C Bose, C Abanindranath Tagore, D Surendranath Kar. तो इसका सही उत्तर ए नन्दलाल बोस। हरिपुर कांग्रेस अधिवेशन के पंडाल को किसने सजाया? ए जामिनी राय ने, नन्दलाल बोस ने, रामकिंकर बैज ने या फिर ईश्वरी प्रसाद ने? तो इसका सही उत्तर है बी नन्दलाल बोस ने।
हरिपुरा कांग्रेस के पोस्टर किसने चित्रित किया? नंदलाल बोस ने, जामिनी राय ने, ए के हल्दर, के के हेब्बर। तो इसका सही उत्तर है ए नंदलाल बोस। हरिपुरा पैनल की विषय वस्तु बताइए। ए भारतीय ग्राम जीवन, बी पौराणिक कथाएं, सी रामायण, डी महाभारत। तो इसका सही उत्तर ए भारतीय ग्राम जीवन। हरिपुरा पोस्टर का एक शीर्षक चुनिए। ए राधा कृष्ण, बी जमीन जोतने वाला, सी शब्द और प्रतीक, डी माँ। तो इसका सही उत्तर है बी जमीन जोतने वाला। हरिपुरा कांग्रेस में बनाए गए चित्रों का माध्यम क्या था? A tempera, B wash, C जल रंग, डी ग्वास। तो इसका सही उत्तर है ए टेम्परा। नौ बंगाल शैली किसकी देन है? ए क्षितींद्रनाथ मजूमदार की, आशित कुमार हल्दर, नंदलाल बोस या फिर जामिनी राय। तो इसका सही उत्तर है सी नंदलाल बोस। शिल्पकथा व रूपावली पुस्तकों के रचयिता का नाम क्या है? तो इसमें A Asit Kumar Haldar, B Nandlal Bose, C Abanindranath Tagore, D Kshitindranath Majumdar. तो इसका सही उत्तर रहेगा बी नंदलाल बोस। नंदलाल बोस का नाम किस संस्था से जुड़ा है? ए सरकारी art college Calcutta, B J J school of art Bombay, C Vanasthali Vidyapeeth, D Shanti Niketan. तो इसका सही उत्तर है डी शांति निकेतन। गांधी की डांडी यात्रा किसकी कृति है? ए अवनींद्र नाथ ठाकुर की, B Nandlal Bose, C Shailendranath Dey, D Ram Kinkar Baij. तो इसका सही उत्तर है नंदलाल बोस। लिनोकट तकनीक के द्वारा डांडी यात्रा की प्रसिद्ध छापा कला किसने बनाई? ए राजा रवि वर्मा ने, B Vinod Bihari Mukherjee, C Rabindranath Tagore, D Nandlal Bose. तो इसका सही उत्तर डी नंदलाल बोस। अगला प्रश्न है, संथाल स्त्रियों को किस कलाकार ने प्रमुख रूप से चित्रित किया? ए नंदलाल बोस ने, बी अमृता शेरगिल ने, सी जामिनी राय ने, डी असित कुमार हल्दर। तो इसका सही उत्तर है ए नंदलाल बोस। नंदलाल बोस का जन्म कहाँ हुआ था? ए मुंगेर में, बी कलकत्ता में, सी चौबीस परगना में, डी शांति निकेतन में। तो नंदलाल बोस का जन्म ए मुंगेर में हुआ था, जो कि वर्तमान में बिहार में है। नंदलाल बोस का जन्म कहाँ हुआ? बिहार में, पश्चिम बंगाल में, गुजरात में, मध्य प्रदेश में। तो इसका सही उत्तर है बिहार में।
कौन सा प्रसिद्ध कलाकार है जो अपने उपनाम मास्टर मोसाई के नाम से प्रसिद्ध हुआ? A Abanindranath Tagore, B Asit Kumar Haldar, C Nandlal Bose, D Shailendra Mukherjee. तो इसका सही उत्तर है नन्दलाल बसु। कौन चित्रकार पद्म विभूषण से सम्मानित हुआ? A Nandlal Bose, B Rabindranath Tagore, C Asit Kumar Haldar और डी जामिनी राय। तो इसका सही उत्तर रहेगा ए नन्दलाल बसु। रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा रचित गीतांजलि के लिए चित्रण कार्य किया था ए नन्दलाल बसु ने, बी गगेंद्रनाथ ठाकुर ने, सी अवनींद्रनाथ ठाकुर ने, डी रविंद्रनाथ ठाकुर ने। तो इसका सही उत्तर है कि ए नन्दलाल बसु ने। नन्दलाल बसु ने ही रविन्द्रनाथ टैगोर की साहित्यिक कृतियों के लिए चित्रण का कार्य किया। तो फिर आज बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में और जानेंगे बंगाल शैली के चित्रकार असित कुमार हलधर के बारे में। मित्रों, आपसे निवेदन है कि कमेंट बॉक्स में वीडियो से संबंधित अपने विचारों को ज़रूर लिखें। धन्यवाद।